हेलो फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में सीखा कि areaofacircle को हम कैसे प्रूव करते हैं is equal to pi r square. Last video में हमने areaofacircle को एक रेक्टेंगल के एरिया में प्लॉट करके उसके टू एडजेसेंट साइड्स को मल्टीप्लाई करके हमने एरिया निकाला था। आज के वीडियो में हम एक सर्किल के एरिया को एक ट्रायंगल के रूप में प्लॉट करेंगे, then we will calculate the areaofacircle is equal to pi r square. तो इसके लिए सबसे पहले हमने एक सपोज ये सर्किल है विथ रेडियस आर, इसको हमने डिफरेंट थ्रेड के माध्यम से बनाने की कोशिश की है ताकि जो भी इस सर्कल का एरिया उसको हमें इस फॉर्म में प्लॉट करना है, एक ट्रायंगल का फॉर्म में। तो सपोज एक सबसे एक आउटर मोस्ट सर्कल को हमने एक थ्रेड से क्रिएट किया, जस्ट एज्यूम इट, और इस थ्रेड को काटने के बाद suppose this is circle number one, इसको रिप्रेजेंट मैंने यहाँ किया है। इस थ्रेड को कट करने के बाद इसको हमने स्ट्रेट कर दिया। स्ट्रेट करने के बाद इसकी लंबाई कितनी होगी, it is nothing but the circumference of a circle. तो इसको मैंने ओपन करने के बाद इसकी जो लंबाई होगी that is two pi r. यहाँ पे आपको स्पेस दिख रहा है बट एक्चुअल में ये स्पेस है नहीं। जो सर्कल नंबर टू है ये जस्ट इसको टच करता हुआ उससे, उससे जस्ट छोटी लेंथ का एक हमने थ्रेड लिया एंड उससे एक हमने सर्कल बनाया। अब सर्कल नंबर जो सेकेंड सर्किल था जो थ्रेड का बना हुआ था उसको हमने निकाला एंड उसको कट किया एंड इसके ऊपर जस्ट प्लेस कर दिया। सपोज ये एज्यूम कीजिए कि जो सेकंड सर्किल है बट इन दोनों के बीच में कोई स्पेस नहीं है, it is touching to each other, right. But इसकी लंबाई चूंकि इससे जस्ट इनर सर्किल है तो इसकी लंबाई इससे थोड़ी सी कम होगी, माइट बी से डेल्टा एक्स या डेल्टा वाई कुछ भी। उसी तरह से थर्ड सर्किल को लिया हमने, इस थ्रेड को, इसको कट किया एंड इसको इसके ऊपर प्लेस कर दिया, ये इससे थोड़ी और छोटी होगी। तो इसी तरह से हमने सर्कल्स को, थ्रेड्स को निकालते गए और उसको कट करते गए। फाइनली इसको कट करता हुआ हमने एक ट्रायंगल के फॉर्म में ये बन गया, बट जिसका कि बॉटम पार्ट जो है वो सबसे लॉन्गेस्ट लेंथ का है एंड जो टॉप मोस्ट पार्ट है जो बिल्कुल सेंटर पे जो सर्किल है उसकी लंबाई जीरो होगी। तो in this way finally we form this. And इसको एज्यूम कीजिए कि there are infinite number of such such circles जिसकी हेल्प से हमने ये पूरे सर्कल को प्लॉट किया है। तो ये सारे थ्रेड्स को सेपरेट करने के बाद उसको कट करेंगे और जब प्लॉट करेंगे तो finally we will get this picture जिसमें कि थ्रेड्स की लंबाई ग्रेजुअली कम होती जाएगी। सबसे लंबे थ्रेड की लंबाई होगी टू पाई आर एंड जो सबसे छोटा थ्रेड होगा that will be point length, तो उसकी लंबाई नहीं होगी, that will be point only. अब एक सर्किल बन गया कि जिसका लेंथ, जिस जो कि एक ट्रायंगल बना जिसका लेंथ है टू पाई, जिसका बेस है टू पाई आर एंड ये जो हाइट है ये कितना होगा, कैसे निकालेंगे? बिकॉज आप देखिए यहाँ पे जो थ्रेड की मोटाई थी, जितने भी थ्रेड्स थे वो थ्रेड्स जीरो से स्टार्ट होकर के बिल्कुल लास्ट के सर्कल तक गए, तो ये सारे थ्रेड्स एक दूसरे को टच करता हुआ ये जो सर्कल का रेडियस है इसके बराबर उसकी हाइट होगी, because वही थ्रेड की मोटाई यहाँ भी है। तो जितने थ्रेड्स यहाँ से लेकर के सेंटर तक थे, same number of threads from bottom to top. तो ये जो टोटल हाइट बनेगी वो इस सर्कल के रेडियस are के बराबर होगी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये एक ट्रायंगल बना जिसका कि हाइट are है और बेस टू पाई आर है, और हम सब जानते हैं कि area of a triangle is equal to half into base into height. Half into base क्या था, two pi r into r, two से टू कैंसिल हो गया, area is equal to pi r square. तो इन दिस वे हम एक सर्कल के एरिया को एक ट्रायंगल के एरिया के रूप में प्लॉट करके उसके एरिया को प्रूव कर सकते हैं। काफी intresting रहा होगा होप, एंड uh, आगे भी इस तरह के कई सारे intresting वीडियोस आप लोगों से शेयर करूंगा, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you.